दिल बेचारा में एक एहम किरदा नभा रही स्वास्तिका मुखर जी ने सुशान सिंग राजपूत को याद किया। उन्होंने एक BTS यानी Behind the Scene वीडियो पोस्ट किया है जिसमें वो सुशान के साथ डांस कर रही है। इस वीडियो को लेकर स्वास्तिका काफी भावुक लग रही है। स्वास्तिका ने Instagram पर वीडियो के साथ लखा, वो किजी के साथ नाचा और फिर मेरे साथ नाचा, मैं सुशान को ऐसे ही याद रखना चाहती हूँ, हमेशा, साधारन, मजा करने वाला, खुश रहने वाला, सितारों के साथ यूही नाचते रहना बॉय, प्यार, मैं हमेशा इसका आनन्द उढ़ाती रहोंगी, स्वास्तिका ने निर्देशक मुकेश शाब्रा का इस मॉमेंट को कैमरे में कैद करने के लिए शुक्रियादा किया है, दिल बेचारा में स्वास्तिका फिल्म की लीडिंग लेडी संजना सांखी यानी कीजी की मा के रोल में है, स्वास के से जुड़ी यादे अब साथी कलाकारों के जर्ये बाहर आ रही है, लीड अक्टर संजना सांखी ने अपने कोस्टा रहे सुशान सिंग राजपूत को याद करते हुए अब तक कई मेमरीज इंस्टग्राम पर शेर करती आई है, उन्होंने 12 जुलाई को एक BTS तस्वीर क को शेर किया है, इस तस्वीर में संजना और सुशान एक दूसरे को प्यार भरी नजरों से देख रहे है, संजना ने ये BTS तस्वीर शेर करते हुए इसका कैप्शन भी शांदार लिखा है, संजना ने लिखा, एक हसीन मजा है ये, मजा है ये, सजा है ये, तारे गिन, दिल शूटिंग के दौरान सुशान के साथ मेरे सबसे पसंदीदा बिहाइंड द सीन पलो में से एक, इस सीन को आप सब प्यार करेंगे, पता नहीं क्यों, इस तस्वीर को देख कर मैं हर वक्त थोड़ा अच्छा महसूस करती हूँ, अभी नहीं या कभी नहीं, कभी नहीं, चल जुटी, 9 जुलाई को संजना सांगी ने सुशान के साथ शूटिंग के कुछ अंसीन, मॉमेंस, सोशल मीडिया पर शेर किये है, संजना ने कुछ फोटो और वीडियो शेर करते वे लखा, दो साल पहले, आज ही के दिन, यानी 9 जुलाई 2018 को जमशेपूर में शूटिंग श के लिए शब्द नहीं है, दिल बेचारा के च्रेलर के साथ प्यार करने, रोने और हसने के लिए शुक्रिया, लेकिन पिक्चर अभी बाकी है, संजना के अलावा फिल्म के डिरेक्टर मुकेश छाबड़ा भी यादो मिक हो गय, उन्होंने ट्विटर पर लखा, 9 जुलाई दोनों ने ही The Fault in Our Stars और किताब पढ़ रखी थी, और ऐसे में हमारे लिए अपने-अपने किर्दारों को नभाना आसान और रोमांचक दोनों ही था, दर्शक इस फिल्म कभी सबरी से इंतजार कर रहे है, 24 जुलाई को डिजिटल प्लाटवार्म यानिकी डिजनी होट स्ट पर रिलीज होगी, कितने एक्साइटड है आप इस फिल्म को देखने के लिए पोस्ट करिए अपने कमेंट्स